Sahara marriage hall Mumbra का शानदार open wedding hall with natural environment है। चाहे आपकी शादी छोटी हो या बड़ी, हम आपके सपनों को हकीकत में बदल देंगे। In house decor, VIP lounge के साथ ample of parking, destination wedding, cottage, guest room, swimming pool जल्द ही अवेलेबल होने वाला है। वेरियस डिस्काउंट ऑफर, ज़रूरत के हिसाब से दोनों हॉल इंटरकनेक्ट कर सकते हैं। इजी कनेक्टिविटी के साथ best catering service, full fledge marriage hall with attractive package के साथ जो आपके बजट में, सहारा मैरिज हॉल।
फायरिंग जैसा आवाज आई। ये खिड़की के इधर इतना बड़ा होल था, एक ऊपर भी था।
विंडो के ग्लास में थोड़ा क्रैक गया हुआ है और अंदर कांच के टुकड़े गिरे हैं।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्ब्रा के कादर पैलेस इलाके में फायरिंग होने की खबर सामने आई है, जहां अल शाकरीन नामक इमारत की रूम नंबर 502 में रहने वाले परिवार के हसीना इस्माइल शेख ने बताया कि फायरिंग जैसी आवाज़ ज़ोर से आई और खिड़की के कांच टूटकर उसमें सुराख हो गया है। सूचना मिलते ही कादर पैलेस में ही पेट्रोलिंग कर रही मुम्ब्रा पुलिस की टीम मौके पर पहुंच गई। हसीना इस्माइल शेख ने फायरिंग होने की बात कही है, जिससे उनके घर के खिड़की की कांच टूटकर उसमें सुराख हो गया है, जिसकी वजह से परिवार के लोग डरे सहमे से हैं। आखिर किसने और क्यों फायरिंग की है? वहीं मुम्ब्रा पुलिस स्टेशन के सीनियर पीआई एनपी कोल्हटकर ने बताया कि जानकारी मिलते ही उनकी टीम मौके पर पहुंच गई। फायरिंग हुई है ऐसा बताया जा रहा है, मगर अभी तक कुछ बरामद नहीं हुआ है। सिर्फ खिड़की के कांच के टुकड़े मिले हैं। पुलिस ने अल शाकरीन इमारत के सामने वाली इमारत में भी जाकर जांच किया कि कहीं यहां से फायरिंग तो नहीं की गई है, मगर पुलिस को वहां से भी कोई चीज़ बरामद नहीं हुआ और न ही कोई सुराग मिला। वहीं परिवार फायरिंग होने का दावा कर रहा है और पुलिस इस पूरे मामले की तहकीकात कर रही है। अल शाकरीन नामक इमारत में रहने वाले परिवार के हसीना इस्माइल शेख ने इस मामले को लेकर क्या बताया और वहीं मुम्ब्रा पुलिस स्टेशन के सीनियर पीआई एनबी कोल्हटकर ने क्या जानकारी दी है, आपको सुनाते हैं।
माँ जी, क्या नाम है आपका?
मैं हसीना इस्माइल शेख।
अच्छा, आपके ये घर में कुछ फायरिंग के जैसे गोली की आवाज़ आई थी, ऐसा कह के बताया जा रहा है। तो इस जगह का नाम क्या है, आपकी बिल्डिंग का नाम क्या है और क्या हुआ था?
मैं कादर पैलेस में रहती हूँ। अल शाकरीन बिल्डिंग है, 502 रूम नंबर है।
और मैं नमाज़ पढ़ रही थी और यहाँ आवाज़ आया तो यहाँ मेरी बहू थी, बच्चा लेके, ये ईशा के टाइम पे।
कितने बजे के आसपास? ईशा के टाइम।
हाँ, तो मैं नेमी यहाँ नमाज़ पढ़ती हूँ। आज मैं उस तरफ हॉल में नमाज़ पढ़ने गई और यहाँ आवाज़ आया तो मैं फटफट दुआ करके बच्चे लोग बोली क्या आवाज़ आ रही देखो। बच्चे लोग आए तो ये खिड़की के इधर इतना बड़ा हॉल था, एक ऊपर भी था लेकिन उससे कुछ नहीं दिखा, लेकिन नीचे एकदम डायरेक्ट हॉल हुआ और वो डायरेक्ट उधर पूरा कचरा, उधर कांच का पूरा चूरा चूरा हो गया उधर।
अच्छा, तो
हाँ, तो पूरा चूरा चूरा, बच्चे लोग छोटे हैं ना गोद वाले, तो सब वो चल रहे ले, कहीं पैर में चुभेगा करके हम लोग ने झाड़ू मार लिया और झाड़ू मार के सुपड़ी में भरे, लेकिन उसमें हम लोग को ऐसे कोई चीज़ नहीं मिली, अभी तक ढूंढ ही रहे हम लोग।
अच्छा अच्छा, आवाज़ वगैरह भी आई थी?
आवाज़ आई, एकदम ऐसा आवाज़ आई कि किसी ने कुछ फायरिंग जैसा आवाज़ आई हम लोग को। हाँ, फायरिंग जैसी आवाज़ अभी तक कुछ मिला नहीं हम लोग को।
फायरिंग जैसा आवाज़ है, कुछ मतलब मिला विला है यहाँ पर? तो पुलिस को आपने सूचना किए थे?
पुलिस को हमारे दामाद ने सूचना की है कि मतलब कि इधर ऐसी आवाज़ आई है कि आप लोग आओ।
सूचना दी है।
मेरी सास इन लोग हम लोग घर में बैठे हैं। मेरे शोहर की बरसी थी आज, तो हम लोग फातिहा करा रहे थे और फातिहा करने के लिए मेरी पूरी 6 बेटी दामाद सब लोग आए हुए थे, परिवार था मेरा ही पूरा।
आपका पूरे परिवार था? किसी को लगा है जानी नुकसान किसी को है?
नहीं क्या अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह किसी को लगा नहीं है, सब थोड़ा किसी को लगा नहीं है, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है।
यार क्या चल रहा है?
और मैं नमाज पढ़ के उठी और उतने में पुलिस वाले।
सर आज क्या मामला पेश आया यहाँ पे?
यहाँ पे हमको एक कंट्रोल से कॉल आया था 10:15 बजे रात को कि कुछ कांच के ऊपर एक फायरिंग जैसा कुछ लगा उन लोगों को घर में से। तो जैसे ही कॉल आ गया तो हम लोग यही एरिया में थे, पेट्रोलिंग कर रहे थे, तो हम यहाँ पहुँच गए टीबी के साथ में और हम बीट मार्शल आने के बाद वो विंडो का ग्लास दिखा है, विंडो के ग्लास में थोड़ा क्रैक गया हुआ है और अंदर कांच के टुकड़े गिरे हैं, लेकिन वो जो क्रैक और जो होल है उसमें से समझ में नहीं आ रहा है कि वो अंदर से हुआ है या बाहर से हुआ है। फिर भी हम लोग अंदर से पूरा सर्च किया, पूरा रूम में हमने 2-3 बार सर्च किया। इन लोगों ने जो घर में रहते हैं उन लोगों ने झाड़ू मार के कांच के टुकड़े पड़े थे वो साइड में कर दिए, तो पूरा कचरा भी हम लोग ताबे में लिया है, उसमें भी पूरा देखा, लेकिन कोई ऐसा लीड या कोई ऐसा छरा विरा ऐसा कुछ मिला नहीं। इन लोग का कहना है कि आवाज़ आया और आवाज़ आने के बाद कांच टूट गई। तो हम लोग पूरी तहकीकात कर रहे हैं पूरी टीम के साथ में। उसके अपोजिट साइड में एक बिल्डिंग है, उसके भी बिल्डिंग में भी जाके हम लोग ने पूरा सर्च किया है, लेकिन ऐसा कोई डाउटफुल मिला नहीं। फिर भी हम आगे की पूरी वो कांच जो है विंडो का एक पार्ट है वो ताबे में ले रहे हैं और ये कैसे हुआ क्या हुआ इसका पूरा इंक्वायरी कर रहे हैं।
सर, इस जगह का नाम क्या है जहाँ पर ये हादसा हुआ है?
कादर पैलेस।
ये कादर पैलेस में एक बिल्डिंग है, एक पाँचवें माले का एक हसीना शेख करके महिला रहती है, उनके घर में हादसा हुआ है।
सर क्या लगता है आपको अंदाजन क्या चीज़ का होल हुआ है, किस चीज़ का?
नहीं, अभी अंदाज़न अगर कुछ फायरिंग वगैरह होता है तो अंदर बुलेट या कोई उसका पार्ट तो ज़रूर मिलना चाहिए, लेकिन ऐसा हम लोग पूरा खोज लिया, 3-4 बार हमने खुद पर्सनली बैटरी से, टॉर्च से, झाड़ू से देख लिया, लेकिन ऐसा अंदर कुछ नहीं, सिर्फ कांच के टुकड़े मिले हैं। तो इसके लिए हमको अभी लग रहा है कि वो कैसा टूट गया और क्या हुआ वो देखना चाहिए।
कोई घायल वगैरह सर?
नहीं, कोई इसमें कोई घायल नहीं, क्योंकि इसमें घर में 6 महिला और 2 जेंट्स बैठे थे, फैमिली थी उनकी, तो वो हॉल में बैठे थे और बेडरूम के बैक साइड पे विंडो पे लगा हुआ है।
कितने बजे की घटना होगी सर?
ये रात के 10:15 बजे के टाइम की घटना है।
ओके।